हेलो दोस्तों, welcome to my YouTube channel. तो आज हम लोग बात करते हैं इकोनॉमिक्स के क्वेश्चंस की, जो कि मेनली Five Year Plan से हैं, पंचवर्षीय योजना से हैं ज़्यादातर। जिसमें पहला क्वेश्चन है, the LPG model of development was introduced by the finance minister. मतलब जो एलपीजी मॉडल था, लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन और ग्लोबलाइजेशन, जिसे हिंदी में उदारीकरण, निजीकरण और वैश्वीकरण कहते हैं। तो ये मॉडल किस फाइनेंस मिनिस्टर ने इंट्रोड्यूस किया था? तो ये था मनमोहन सिंह ने किया था। उस टाइम फाइनेंस मिनिस्टर थे और उस टाइम जो पीएम थे इंडिया के वो थे नरसिम्हा राव। और ये एट्थ Five Year Plan के अंदर मॉडल आया था, आठवीं पंचवर्षीय योजना, जो कि उन्नीस सौ बानवे से उन्नीस सौ सत्तानवे तक रही थी। और इस मॉडल का मुख्य उद्देश्य था कि दुनिया की सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था के साथ भारत की अर्थव्यवस्था को तेज़ी से विकसित अर्थव्यवस्था बनाना। और इसी के समय, मतलब इसी Five Year Plan में India become a member of W T O on first January 1995। W T O world trade organisation, जिसे विश्व व्यापार संगठन कहते हैं, इसका मेंबर बना था इंडिया और 1 जनवरी उन्नीस सौ पचानवे को। तो ये हो जाएगा इसका राइट आंसर मनमोहन सिंह हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है second number, faster and more inclusive growth was objective of, मतलब तीव्रता, तीव्रतर और अधिक समावेशी विकास, एक ऑब्जेक्टिव कौन से Five Year Plan का था? तो ये एलेवेंथ Five Year Plan का ऑब्जेक्टिव था, मतलब ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना। इसका राइट आंसर होगा एलेवेंथ Five Year Plan. इसमें जो जीडीपी का टारगेट था वो था 9%, और लेकिन जो एक्चुअली जीडीपी आई थी निकल के वो थी 7.8%। तो उसका राइट आंसर होगा एलेवेंथ Five Year Plan. उसके बाद थर्ड क्वेश्चन है, for the first time private sector was given priority compare to the public sector. मतलब कौन सा ऐसे Five Year Plan था जिसमें प्राइवेट सेक्टर को हम लोग ज़्यादा प्रायोरिटी देने लगे थे कंपेयर टू पब्लिक सेक्टर? तो ये था सेवेंथ पंचवर्षीय योजना, सातवीं, जो कि 1985 से 90 के बीच में हुई थी। तो इसका राइट आंसर होगा सेवेंथ Five Year Plan. अब सेवेंथ Five Year Plan के बारे में थोड़ा देखते हैं। इस सातवीं, मतलब सातवीं योजना का मुख्य उद्देश्य था कि समृद्धि, आधुनिकीकरण और आत्मनिर्भरता, जैसे सेल्फ रिलायंस, सेल्फ रिलायंट कहते, और सामाजिक न्याय पर बल देना। तो इसका, और इसका एक एम था to rapid growth in food grains production, खाद्यान्न उत्पादन में वृद्धि, उत्पादकता व रोजगार अवसरों में वृद्धि पर विशेष ध्यान देना। और इसी सेवेंथ Five Year Plan में ही 1986 में जो पोस्टल डिपार्टमेंट नहीं होता, डाक विभाग, उसमें स्पीड पोस्ट व्यवस्था की शुरुआत की गई थी 1986 में। तो ये सब सेवेंथ Five Year Plan में ही आएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, Fourth number, growth with social justice and equity was the focus of, इसका मतलब है सामाजिक न्याय और समानता के साथ आर्थिक समृद्धि, ये कौन से Five Year Plan का उद्देश्य था? तो ये था नाइन Five Year Plan, मतलब नौवीं पंचवर्षीय योजना। और ये जो नौवीं पंचवर्षीय योजना थी जो कि उन्नीस सौ सत्तानवे से 2002 तक रही थी। और इसके लिए चार मैन थे, कॉन्टेस्ट थे, फोर डायमेंशन में देखा गया इसको, जैसे रोजगार सृजन, आत्मनिर्भरता एवं क्षेत्रीय संतुलन और जीवन स्तर। इन चार पे ज़्यादा विशेष जोर दिया गया, जैसे कि इंग्लिश में हो जाएगा it was developed in the context of four important dimensions, like first हो जाएगा quality of life, second generation of productive employment, third हो जाएगा रीजनल बैलेंस एंड लास्ट होगा सेल्फ रिलायंस, जिसे आत्मनिर्भरता कहते हैं। तो ये हो जाएगा, ये सब नाइन्थ Five Year Plan के अंदर था। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है fifth number, the plan launched in the fiftieth year of Indian independence was, मतलब कौन सा Five Year Plan था जो कि पचासवीं भारत का स्वतंत्रता दिवस मनाया गया था, पचासवीं वर्ष पे कौन सी Five Year Plan लॉन्च हुई थी? तो इंडिया इंडिपेंडेंस हुआ था नाइनटीन फोर्टी सिक्स, फोर्टी सेवन में, फिफ्टीन अगस्त नाइनटीन फोर्टी सेवन। तो उसके बाद से पचास साल और उसमें जोड़ दो तो नाइनटीन नाइन्टी सेवन हो जाएगा। अब नाइनटीन नाइन्टी सेवन में मतलब उन्नीस सौ सत्तानवे में कौन सी पंचवर्षीय योजना होगी? तो वो होगी नौवीं, नाइन्थ पंचवर्षीय योजना, जो कि उन्नीस सौ सत्तानवे से दो हज़ार दो तक रही थी। तो इसका राइट आंसर होगा नाइन्थ Five Year Plan. उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है six number, the economic reform are initiated by the Narasimha Rao government in, मतलब जो इकोनॉमिक रिफॉर्म थे वो शुरू किए गए थे नरसिम्हा राव गवर्नमेंट ने कौन सी पंचवर्षीय योजना में? ये थे एट्थ Five Year Plan के अंदर। इसका राइट आंसर होगा एट्थ Five Year Plan. और इसका जो योजना का मुख्य उद्देश्य था वो था मानव संसाधन का विकास। और इस पे जो ये जो Five Year Plan थी इसका मॉडल था जॉन डब्ल्यू म्यूलर मॉडल, इसी पर ये बेस्ड थी पूरी। उसके बाद सेवेंथ क्वेश्चन देखते हैं, the employment generating programme like Jawahar Rozgar Yojana was started in, एक एम्प्लॉयमेंट जनरेटिंग प्रोग्राम थी, रोजगार योजना थी जवाहर रोजगार योजना, तो ये कौन से Five Year Plan में आई थी? तो ये आई थी सेवेंथ Five Year Plan, जो कि उन्नीस सौ पचासी से उन्नीस सौ नब्बे के बीच में थी। और हमने बताया तभी उन्नीस सौ छियासी में ही जो पोस्टल सिस्टम था डाक विभाग, उसमें स्पीड पोस्ट की व्यवस्था शुरू की गई थी। तो इसका राइट आंसर होगा सेवेंथ Five Year Plan.
उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है eighth number, twenty point programme was launched in the year. जो बीस सूत्रीय योजना थी वो कौन से साल में लॉन्च की गई थी? तो ये की गई थी 1975 में। और उस टाइम जो पीएम थे इंडिया के वो थे इंदिरा गांधी जी। और इन्होंने ये दोबारा रिस्ट्रक्चर की थी इसको 1982 में। उसके बाद दोबारा एक बार फिर की अगेन ऑन 1986। और इसमें जो 20 पॉइंट थे वो थे जैसे कि गरीबी दूर करना, गरीबी कम करना, पॉवर्टी एराडिकेशन। सेकंड हो जाएगा पावर टू पीपल, लोगों के पास पावर होना चाहिए, और support to farmer, labour welfare, food security, clean drinking water और हाउसिंग फॉर ऑल, इसके लिए पीएम आवास योजना भी चली है। Health for all, education for all, women's welfare, child welfare हो जाएगा, और यूथ डेवलपमेंट, सोशल सिक्योरिटी और रूरल रोड्स, ऐसे हो जाएंगे ट्वेंटी पॉइंट से। तो ये लॉन्च हुई थी 1975 में। इसका राइट आंसर होगा 1975। और यहाँ इसका आंसर करेक्ट है जो कि 1975 होगा। यहाँ पे इसको लिख देते हैं 1975, इसमें गलत प्रिंट हो गया। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, National Development Council was constituted in, जो राष्ट्रीय विकास परिषद थी ये कब आई थी? तो ये आई थी छः अगस्त उन्नीस सौ बावन, six August 1952। It is an apex body for decision creating and deliberation on development matters in India और it is presided over by the prime minister. ये एक डिसीजन मेकिंग बॉडी होती है और ये डेलिबरेट करती है on matter of development. It was set up on six August 1952, मतलब छः अगस्त उन्नीस सौ बावन को सेटअप हुई थी। To strengthen and mobilise the effort and resource of the nation in support of the five year plan made by the planning commission. तो ये हो जाएगा इसका नाइन्थ का सिक्स अगस्त उन्नीस सौ बावन। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है tenth number, economic planning is in. जो इकोनॉमिक प्लानिंग है तो ये किसके अंदर आती है, कौन सी सूची में आती है, यूनियन लिस्ट में आती है, स्टेट लिस्ट, लिस्ट या फिर कॉन्करेंट लिस्ट? तो ये समवर्ती सूची में आती है, कॉन्करेंट लिस्ट के अंदर, क्योंकि इकोनॉमिक प्लानिंग तो इसको स्टेट भी देखता है और सेंट्रल भी, अगर कोई रिफॉर्म आएगा तो ये स्टेट भी इसमें करेगा, सेंट्रल भी करेगा, केंद्र सरकार और राज्य सरकार दोनों देखते हैं इसको। तो इसका राइट आंसर होगा कॉन्करेंट लिस्ट। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है eleventh number, in India the concept of minimum needs and directed anti poverty programme were innovation of, मतलब कि जो मिनिमम नीड्स है और डायरेक्टिव एंटी पॉवर्टी प्रोग्राम है वो कौन से Five Year Plan में आया था? मतलब न्यूनतम आवश्यकता कार्यक्रम ये कौन से Five Year Plan में था? तो ये था फिफ्थ Five Year Plan. इसका राइट आंसर होगा फिफ्थ Five Year Plan. और इसके अंदर जो इस योजना का मुख्य उद्देश्य था वो था गरीबी उन्मूलन के साथ आत्मनिर्भरता प्राप्त करना। और ये कौन से मॉडल पे बेस्ड थी? तो ये हो जाएगा डीपी धर मॉडल। ये फिफ्थ ईयर प्लान थी जो कि डीपी धर मॉडल पे बेस्ड थी। तो इसका राइट आंसर होगा फिफ्थ Five Year Plan. उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है twelfth number, a rolling plan refers to the plan which, rolling plan refers to plan which, तो ये अनवरत योजना होती है जो कि 1978 से 80 के बीच में आई थी, 1978 से 80, ये दो बार आई थी, इसीलिए रोलिंग प्लान कहते हैं। और इसका मतलब होता है change its allocation and target every year. ये एलोकेशन चेंज कर देते थे और टारगेट भी दो बार चेंज किया गया था इसमें। तो इसका राइट आंसर होगा change its allocation and target every year, C option हो जाएगा। उसके बाद थर्टींथ क्वेश्चन है, the planning commission of India was constituted in the year. The planning जो प्लानिंग कमीशन थी वो इंडिया की कॉन्स्टिट्यूट कौन से साल में हुई थी? तो ये थी fifteenth March 1950 under the chairmanship of PM Jawaharlal Nehru. और ये एक एक्स्ट्रा कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी होती है और नॉन स्टेटरी बॉडी भी होती है। तो इसका राइट आंसर होगा 1950। 1950 में ये कॉन्स्टिट्यूट हुई थी प्लानिंग कमीशन, 15 मार्च 1950। और उस टाइम जो पीएम था वो था जवाहरलाल नेहरू जी, यही चेयरमैन थे इनके। तो उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है fourteenth number, which plan give emphasize on removal of poverty for first time. मतलब कौन सा Five Year Plan था जिसमें एम्फेसाइज किया गया था गरीबी को कम करने के लिए पहली बार? तो ये था फिफ्थ Five Year Plan. इसमें ही नारा भी दिया गया था एक, गरीबी हटाओ, ये नारा फिफ्थ Five Year Plan के ही अंदर दिया गया था। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है fifteenth number, the planning commission of India is, जो प्लानिंग कमीशन ऑफ इंडिया ये क्या है? तो ये भी हमने बताया था ये नॉन स्टेटरी बॉडी है और extra constitutional and non statutory body है। तो इसका आंसर होगा नॉन स्टेटूटरी बॉडी। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है sixteenth number, the very first Five Year Plan of India was based on the model of, जो शुरू के पांच Five Year Plan हैं वो कौन से मॉडल पे बेस्ड हैं? तो ये हैरोड डोमर मॉडल के ऊपर बेस्ड है। तो इसका आंसर हो जाएगा हैरोड डोमर मॉडल।
उसके बाद सेवनटीन्थ क्वेश्चन है, National Development Council is consist of. जो नेशनल डेवलपमेंट काउंसिल होती है, राष्ट्रीय विकास परिषद, ये एक डिसीजन क्रिएटिंग बॉडी होती है। तो इसमें के अंदर मेंबर प्लानिंग कमीशन के होते हैं, प्लानिंग कमीशन के मेंबर होते हैं सदस्य, और चीफ मिनिस्टर ऑफ स्टेट राज्य के मुख्यमंत्री भी होते हैं, गवर्नर ऑफ स्टेट नहीं होता इसमें। तो इसका आंसर होगा both A and C, chief minister of state होगा और मेंबर ऑफ प्लानिंग कमीशन होगा। उसके बाद एटीन्थ नंबर क्वेश्चन है, the annual plan were launched between. जो एनुअल प्लान था वो कौन से सन के बीच में लॉन्च किया गया था? तो ये 1966 से उन्नीस सौ उनहत्तर तक किया गया था, उन्नीस सौ छियासठ से उन्नीस सौ उनहत्तर। तो ये हो जाएगा 1966 टू 1969, बी ऑप्शन हो जाएगा इसका। उसके बाद नाइनटीन्थ क्वेश्चन है, in which year five year plan India opted for the mixed economy. कौन सा पंचवर्षीय योजना में इंडिया ने ऑप्ट किया था मिश्रित इकोनॉमी, मिश्रित, मिक्स मीन्स मिश्रित। तो इस ये, ये किया था सेकंड Five Year Plan में, सेकंड Five Year Plan हो जाएगा इसका, सेकंड बी ऑप्शन हो जाएगा इसका। उसके बाद लास्ट क्वेश्चन है twenty number, which of the following five year plan given the slogan of Garibi Hatao. गरीबी हटाओ ये स्लोगन नारा कौन से Five Year Plan में दिया गया? तो ये भी बताया था, फिफ्थ Five Year Plan के अंदर दिया गया था, फिफ्थ फाइव ईयर हो जाएगा। तो इसका राइट आंसर होगा फिफ्थ Five Year Plan. तो ये थे हम लोगों के twenty questions related to economics, mainly ये Five Year Plan से ही थे सब। तो ये थे हम लोगों के ट्वेंटी क्वेश्चंस। बाकी हम लोग नेक्स्ट टॉपिक नेक्स्ट वीडियो में बनाएंगे, उस पर बात करेंगे। तब तक के लिए thank you.